Welcome back to my YouTube channel YONEEK CLASSES. आज हम करेंगे Mannu Bhandari की, जो Mannu Bhandari की कहानी मैं_हार_गई। इस वीडियो से आप Mannu Bhandari द्वारा लिखी गई रचित जो मैं_हार_गई कहानी है उसके बारे में विस्तार से जान सकेंगे। हम इसमें जो सामाजिक बुराइयां हैं, जो Mannu Bhandari ने मैं_हार_गई अपनी कहानी में जो समाज में व्याप्त जो बुराइयां थी उन्हें ध्यान में रखकर ये जो कहानी है उसकी रचना की है, उन सामाजिक बुराइयों पर नज़र डालेंगे। इसके साथ साथ आपकी जो ये कहानी है मैं_हार_गई Mannu Bhandari की, इसे समझने में भी आपको आसानी होगी। साथ ही साथ ये जो कहानी है वो भी इसमें कवर हो जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, प्रश्न हमारा कुछ इस प्रकार है। मैं_हार_गई कहानी में Mannu Bhandari ने किन सामाजिक बुराइयों की तरफ इशारा किया है? तो जो सामाजिक बुराइयां व्याप्त हैं, जो उस समय जब Mannu Bhandari थी, जिस समय Mannu Bhandari ने मैं_हार_गई कहानी की रचना की, उस समय जो सामाजिक बुराइयां उन्हें नजर आई उनको ध्यान में रख के उन्होंने मैं_हार_गई कहानी क्या है उसकी रचना की है। तो देखिए, कभी भी आप कोई भी आंसर लिखते हैं तो उसका सही फॉर्मेट हमें सीखना होगा, कुछ बातों का ध्यान होना चाहिए। तो सबसे पहली बात है कि आपको जो भूमिका है वो लिखनी आवश्यक होती है। आप सीधे ही अपना जो आंसर होता है, जो उत्तर होता है, उसे शुरू नहीं कर सकते हैं। इसके लिए कोई ना कोई भूमिका प्रस्तावना होनी चाहिए, चाहे वो दो चार लाइन या फिर पंक्तियों की ही क्यों ना हो। उसके बाद हम अपना आंसर शुरू करते हैं और फिर इसके बाद हम क्या करते हैं, निष्कर्ष करते हैं। तो हमारा आंसर तीन भागों में बटा हुआ होता है। इसी तरीके से हमने ये अपना आंसर यहाँ पर दिया है। तो देखिए, भूमिका में लिखा गया है, मैं_हार_गई कहानी Mannu Bhandari द्वारा रचित है, जिसमें Mannu Bhandari एक आदर्शवादी नेता का निर्माण करना चाहती थी। जैसा कि मैं_हार_गई कहानी में जो Mannu Bhandari है वो क्या प्रयास कर रही है, और यही प्र-, यही प्रयास कर रही है कि वह एक आदर्श नेता का निर्माण करे। इसके लिए वो क्या करती है, गरीब वर्ग है उसमें अपने नेता का निर्माण करती है, उसमें वह हार जाती है कई कारणों के कारण, उसे हम आगे देखेंगे। फिर वह क्या करती है, उच्च वर्ग में यानी कि अमीर वर्ग में अपने नेता का निर्माण करती है। तो उ-, उसके बाद उनकी हिम्मत ही नहीं होती कि वह क्या करे, मध्यम वर्ग में अपने नेता का निर्माण करके देखे। इसलिए वह क्या कहती है, मैं_हार_गई। मैं_हार_गई जो कहानी है वो इसलिए ज़्यादा प्रसिद्ध है क्योंकि Mannu Bhandari ने जो मैं_हार_गई कहानी में खुद को भी शामिल किया है, खुद भी क्या है उसमें शामिल हुई है। उन्होंने वह स्वयं जो लेखन होता है उसके द्वारा खुद को भी शामिल किया है और नेता और Mannu Bhandari के बीच में जो वार्तालाप होता है, जो बातचीत होती है, उसको भी वहाँ पर प्रकट किया गया। तो एक तरीके से बिल्कुल हटकर जो कहानी की रचना की गई है वो Mannu Bhandari के द्वारा मैं_हार_गई कहानी के अंतर्गत की गई है। अब आगे देखिए, परंतु अनेक सामाजिक बुराइयों के कारण वह ऐसा करने में असमर्थ रहती है, जिसके कारण वह अंत में कहती है, मैं हार गई, यानी कि Mannu Bhandari हार गई। तो इसका रीज़न भी मैंने आपको बता दिया, इसका कारण। अब देखिए, हार गई कहानी में जो सामाजिक बुराई है वो कौन कौन सी थी, किसकी तरफ उन्होंने इशारा करने की अपनी कोशिश की है और प्रयास किया है, जिसके कारण जो ये बुराइयां हैं समाज में व्याप्त, जिसके कारण जो नेता है एक आदर्शवादी नेता का निर्माण समाज में नहीं हो सकता है, यह Mannu Bhandari का कहना है। तो देखिए, और ऐसा कहना बहुत हद तक सही भी है। तो देखिए, Mannu Bhandari की कहानी मैं हार गई में स्वतंत्रता के बाद नैतिक मूल्यों का ह्रास, राजनीतिक चरित्र किस प्रकार बदले हैं, वे आदर्श राजनीति के बदले बनावटी चेहरे आदि को ध्यान में रखकर रचित है। तो Mannu Bhandari की जो कहानी है मैं हार गई, वो किन लक्ष्यों को, किन उद्देश्यों को ध्यान में रखकर रचे गए हैं, वो आपको यहाँ पर बताया गया है। जैसे कि जो नैतिक मूल्य हैं, जो मॉरल वैल्यूज जो थी, वो क्या है, अब वह खत्म होती जा रही हैं, उनका ह्रास इस कहानी के अंतर्गत दिखाई देता है। जैसे कि जो उच्च वर्ग का नेता होता है, वह क्या है, वह अपनी संगति के कारण क्या है, बिगड़ जाता है, अपने पैसों के कारण, वह अपने धन के कारण क्या है, वह गलत राह पे चल पड़ता है। तो उसमें उन्होंने नैतिक मूल्यों का ह्रास प्रकट किया है। इसी तरीके से जो राजनीतिक चरित्र हैं, यानी कि एक नेता को किस तरीके का होना चाहिए, वह अपनी सुख सुविधाओं को, अपने परिवार की चिंता ना करके अपने देश को अपना परिवार समझता है। तो इस तरीके के जो चरित्र हैं राजनीति के, वो क्या है, अब बदलते जा रहे हैं। इस चीज़ को भी इस कहानी के अंतर्गत उकेरा गया है। इस इसके साथ साथ जो आदर्श राजनीति के बदले बनावटी चेहरे, यानी कि जो आदर्श राजनीति थी उस समय के, अगर हम स्वतंत्रता से पहले की बात करें, जो हमारे नेता थे जैसे कि महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, इस तरीके के और भी जो हमारे नेता थे, सुभाष चंद्र बोस, सुभाष चंद्र बोस और इसके साथ साथ भगत सिंह इत्यादि, जितने भी हमारे जो नेता थे, जो नेतागण थे, उनके अंदर आदर्श चरित्र था, उनका एक आदर्शवादिता थी। अब क्या है, वह अब बनावटी चेहरे जो नेताओं के हैं वो हमें दिखाई देते हैं। आपने अक्सर देखा होगा जब जब चुनाव का समय होता है तो उनका चेहरा कुछ और दिखाई देता है, और जब वह काम करने पर उतरते हैं, जब वह अपनी जो ड्यूटी है उसे निभाते हैं, तो उनका चेहरा कुछ और होता है। तो बनावटी चेहरे दिखाई दे रहे हैं। इसी चीज़ को जो Mannu Bhandari है उन्होंने अपनी कहानी में उकेरा है। अब देखिए, इस उद्देश्य को लेकर उन्होंने ये कहानी लिखी है, तो इसके साथ साथ आप क्या सीख गए हैं, आपको क्या पता चला है कि किस उद्देश्य को लेकर Mannu Bhandari ने ये कहानी की रचना की है। तो उद्देश्य पूछा जाए तो आप इसको विस्तार में बता सकते हैं। अब हमें क्या सामाजिक बुराइयों पर प्रकाश डालना है, तो देखिए।
तो देखिए, Mannu Bhandari अपने मित्रों के साथ एक कवि सम्मेलन में गई थी। ये जो शुरुआत होती है मैं_हार_गई कहानी की, तो उसमें कैसे शुरुआत होती है कि जो Mannu Bhandari है वह अपने कुछ मित्रों के साथ एक कवि सम्मेलन में जाती है और उस सम्मेलन में वह क्या देखती है कि उसमें राजनेता जो होते हैं, जो नेता होते हैं, उनके ऊपर व्यंग्यात्मक कविता पढ़ी जा रही है। उस कविता का जिक्र जो Mannu Bhandari की कहानी है मैं_हार_गई, उसमें उस कविता का जो पंक्तियां हैं वो तो नहीं दी गई है, परंतु जो कविता है उसका सारांश यानी कि जो summary होती है वो बताई गई है। तो कविता किस प्रकार की होती है वो भी पता होना चाहिए। तो उसका सारांश कुछ इस प्रकार का होता है। उस कविता का नाम होता है बेटे का भविष्य। एक पिता क्या करता है अपने बेटे की जांच करने के लिए कि मेरा बेटा आगे चलकर कैसा रहेगा, क्या बनेगा, तो इसे जांचने के लिए वो क्या करता है, एक तरकीब निकालता है। वो उसके कमरे में क्या रखता है, एक अभिनेत्री की तस्वीर रखता है, एक शराब की बोतल और तीसरी चीज़ क्या रखता है, तीन चीज़ें रखता है। तो आपको याद रखना, एक अभिनेत्री की तस्वीर, दूसरी शराब की बोतल और तीसरी क्या रखता है, वह, वह रखता है गीता। तो वह क्या देखता है, जो पिता होता है वह छिपकर देखता है कि उसका बेटा किस चीज़ को उठाएगा। तो उसका बेटा आता है और वह क्या करता है, सबसे पहले अभिनेत्री की जो तस्वीर है उसे उठाता है, अपने सीने पर लगाता है और उसे चूमता है। इसके बाद फिर वह जो शराब की बोतल रखी होती है दूसरी, तो जो शराब की बोतल होती है उसे उठाता है और जो दो चार घूंट होते हैं वो लेता है। इसके बाद वह जो गीता होती है उसे उठाता है और अपने बगल में लगा, बगल में रखकर निकल लेता है। तो उसका पिता क्या कहता है कि यह तो आजकल का नेता बनेगा। तो यह जो वाक्य बोला गया है कि यह साला तो आजकल का नेता बनेगा, तो ये क्या है, नेताओं पर व्यंग्य किया गया है कि जो नेता है वो आजकल बनावटी हैं, वो पूर्ण रूप से अपने आप को अपने देश के लिए समर्पित नहीं करते हैं। तो एक तरीके से ये जो व्यंग्यात्मक कविता कही गई थी कवि सम्मेलन में, तो जो Mannu Bhandari होती है उनके पिता क्या थे, वो नेता थे, इसलिए Mannu Bhandari को ये कविता अच्छी नहीं लगती है। तो इसका जवाब देने के लिए Mannu Bhandari मन में ठान लेती है कि वो क्या करेगी, एक कवि या वो क्या करेगी, वो भी रचना करेगी और वो भी जो ये कविता है उसकी मुंह तोड़ जवाब देगी अपनी रचना के द्वारा। तो पहले वो सोचती है मैं कविता लिखकर ये जो जवाब देना है वो कविता से दूं या फिर कहानी से। तो कविता में तो Mannu Bhandari इतनी अच्छी नहीं थी, तो वो सोचती हैं क्यों ना मैं एक कहानी लिखकर इस कविता का जवाब दूं। तो जब वह Mannu Bhandari कहानी लिखने जाती है तो उससे क्या है, यह शुरुआत होती है कि वह अपने नेता का निर्माण करती है। पहले तो गरीब वर्ग में करती है, फिर उच्च वर्ग में यानी कि अमीर वर्ग में करती है और इसके बाद वह क्या, वह हार जाती है। वह मध्यम वर्ग में करने की सोच भी नहीं सकती, ऐसा हाल हो जाता है। तो देखिए आगे। तो Mannu Bhandari जवाब देने के लिए एक आदर्शवादी नेता का निर्माण करना चाहती है। जैसे मैंने आपको बताया, वह अनेक आदर्शवादी नेताओं को ध्यान में रखकर अपने नेता में वे सभी गुणों को निखारना चाहती है। तो Mannu Bhandari क्या करती है, जितने भी स्वतंत्रता से पहले जितने भी सेनानी थे, जितने भी नेता थे, उनके जीवनी पढ़ती हैं। तो उससे क्या होता है, वह जितने भी अच्छे गुण थे उन सबको लिख लेती है और अपने दिमाग में सेट कर लेती है। उसके बाद वो क्या सोचती है कि वह अपने नेता का निर्माण करेगी, उसमें उस नेता के अंतर्गत उन सारे गुणों को निखारने की पूरी पूरी कोशिश करेगी। वह निम्न वर्ग अर्थात गरीब वर्ग में अपने नेता का जन्म करती है। सबसे पहले वह गरीब वर्ग में करती है, फिर अमीर में, जिसमें एक आदर्श नेता के सारे गुण विद्यमान थे। तो धीरे धीरे जब वह स्कूल में जाता है तो उस समय तक उसके अंतर्गत क्या है, एक आदर्श नेता के गुण थे उस जिस नेता का Mannu Bhandari ने निम्न वर्ग में निर्माण किया था। तो वह अगर कहीं पर भी कुछ भी होता था तो उसकी आलोचना करता था, हर समय सत्य बोलता था। परंतु अचानक क्या होता है, परिस्थितियां बदलती हैं, जिसके कारण उसके परिवार का जो कर्तव्य है उस पर आ जाता है। उसके माता-पिता की मृत्यु हो जाती है तो क्या है, जो परिस्थितियां हैं वो बदल जाती हैं। तो उसके घर में अब एक, एक विधवा बुआ थी, एक छोटी एक छोटी बहन थी जो किसी बीमारी के कारण, भरण पोषण के कारण क्या है, किसी बीमारी के कारण तड़प रही थी। तो अब जितनी भी जिम्मेदारियां थी, अब जो नेता Mannu Bhandari ने जिसका निर्माण किया था उसके ऊपर आ जाती है। तो परिस्थितियों के कारण क्या है, उसके सामने उसका जो कर्तव्य है उससे ज़्यादा जो उसका परिवार है उसके लिए इम्पोर्टेंट हो गया था, महत्वपूर्ण हो गया था। क्योंकि उसका कहना था कि जितना मेरे लिए देश के लिए जो कर्तव्य है मेरे अंदर, ऐसा ही कर्तव्य क्या है, ऐसा ही, ऐसी ही जिम्मेदारी क्या है मेरे परिवार के लिए भी मेरी बनती है। तो परिस्थितियों के कारण उसके स्वभाव में भी परिवर्तन आता है, जिसके कारण आदर्श गुणों से ज़्यादा ध्यान अपने परिवार को पालने पर जाता है। तो यहाँ पर जो Mannu Bhandari है उसने कौन सी समस्या को प्रकट किया है कि गरीबी के कारण जो आदर्श मूल्य हैं उनका ह्रास हो रहा है, आदर्श मूल्य खत्म होते जा रहे हैं। हमारे देश में जो गरीबी विद्यमान है उसके कारण बहुत सारे गलत कदम उठाए जा रहे हैं। तो जो आदर्श मूल्य है वो कहीं ना कहीं खत्म होते जा रहे हैं गरीबी के कारण। अगला जो सामाजिक बुराई है वो है भाई भतीजावाद। तो जो Mannu Bhandari है वो क्या उसे रोकती है, जो अपना नेता का निर्माण किया था उसने गरीब वर्ग में उसे रोकती है कि तुम ऐसा मत करो, परिवार, परिवार से ज़्यादा तुम्हें क्या करना है, अपने देश को देखना है। तो वो क्या कहता है, जो परिवार है वो भी उसके लिए उतना ही ज़रूरी है, उतना ही महत्वपूर्ण है।
तो इसके लिए अब जो Mannu Bhandari है वो क्या सोचती है कि वह अपने पिता के दफ्तर में उसे कहीं ना कहीं स्थान दिलवा दे, नौकरी दिलवा दे। तब वह क्या करती है, अपने पिता के दफ्तर की तरफ देखती है तो उसे क्या पता चलता है कि उसके पिता के दफ्तर में कोई भी स्थान खाली नहीं है। वहाँ पर तो जो भाई भतीजावाद है वो प्रचलित है। भाई भतीजावाद का मतलब जो रिलेशन में जो रिश्तेदार होते हैं उनको नौकरी पर लगाया जाता है। अगर कोई भी स्थान खाली होता है तो अपने भाई बंधुओं को क्या है वो नौकरी पर लगाते हैं। तो ये जो भाई भतीजावाद की जो समस्या है वो अभी वर्तमान में भी प्रचलित है। तो इस समस्या को Mannu Bhandari ने बहुत ही खूब ढंग से यहाँ पर प्रस्तुत किया है। तो ये भी एक सामाजिक बुराई है जिसके कारण जो एक आदर्श नेता है वो गरीबी में रहकर देश का, देश के बारे में न सोचकर खुद के बारे में सोचने के लिए कदम उठाता है। अब Mannu Bhandari इसके लिए कुछ इस तरीके की जो पंक्ति है वो कहती है, मैंने सोचा क्यों ना अपने पिताजी के विभाग में इसे कहीं और नौकरी दिलवा दूं, पर पिताजी की उदार नीति के कारण कोई जगह खाली भी तो नहीं। देखा तो सब जगह भरी हुई थी, कहीं मेरे चचेरे भाई विराजमान थे, कहीं फुफेरे। इस तरीके से जो Mannu Bhandari है वो बताती हैं कि जो उनके पिता के दफ्तर में जो हाल था कि कहीं पर तो चचेरे भाई हैं और कहीं पर फुफेरे हैं, तो यानी कि जो रिलेशन में जो रिलेशन होती है, जो रिश्तेदारी होती है, उनको ही क्या है, उनको ही नौकरी दिलवा दी जाती है और जो असल में जिनको नौकरी की ज़रूरत होती है वो बैठे रहते हैं। इसके कारण क्या है, जो भाई भतीजावाद के कारण जो बेरोजगारी है वो भी बढ़ी है। तो इस चीज़ को यहाँ पर उकेरा गया है। इससे वर्तमान में प्रचलित भाई भतीजावाद और राजनीति का भ्रष्ट चेहरा सामने आता है, जिसके कारण उसका नेता अब अपने परिवार की परिस्थितियों को देखता हुआ चोरी की तरफ कदम उठाता है। वो क्या करता है, नेता को कहीं नौकरी नहीं मिलती है तो वो किसी मजदूरी करने लग जाता है। तो मजदूरी से भी वह इतने पैसे नहीं कमा पाता है कि अपनी छोटी बहन का वह इलाज कर पाए, इलाज करवा पाए। तो इससे क्या है, उसकी मनस्थिति जो होती है, जो मन की स्थिति होती है वो विचलित हो जाती है और वो क्या है, चोरी की तरफ कदम उठाता है। तो इतना घिनौना जो कदम उठाने की उसने सोची, तो तभी जो Mannu Bhandari है वो उसे ख़त्म कर देती है, यानी कि अपने जो कागज होता है उसे फाड़ कर फेंक देती है, उसे ख़त्म कर देती है। यहाँ पर इसका जिक्र किया गया। अब Mannu Bhandari गरीब वर्ग की परेशानियों को देखती हुई वह उनको दूर करते हुए एक बार फिर साहस करती हुई उच्च वर्ग अर्थात अमीर परिवार में नेता का निर्माण करने हेतु कमल उठाती है। Mannu Bhandari क्या सोचती है कि जो गरीब, गरीबी के कारण जो नेता है उसके जो आदर्श मूल्य हैं वो क्या है, वो खत्म होते गए। तो उन सारी परेशानियों को दूर करती हुआ वो क्या सोचती है कि एक अमीर परिवार में अपने नेता का जन्म कर, करती हूँ, निर्माण करती हूँ, जिससे उसका पालन पोषण भी अच्छे तरीके से होगा और उसके अंदर जो आदर्श मूल्य हैं वो भी स्थापित हो पाएँगे। तो इस चीज़ को सोचते हुए वो क्या करती है, अब अपनी कमल, अपनी कलम उठाती है। यहाँ पे कमल लिखा है, कलम होगा।
परंतु उसमें उसके नेता के पास हर चीज़ उपलब्ध होने के कारण उसके आदर्श नेता के गुण खत्म होते प्रतीत हुए। जैसे जैसे नेता बड़ा होता है और उसे हर चीज़ उपलब्ध होती है तो उससे क्या है, उसके अंदर जो आदर्श मूल्य थे, जो आदर्श नेता के गुण थे, वो खत्म होते दिखाई देते हैं। कहीं ना कहीं संगति का असर भी था, क्योंकि उसे हर चीज़ उपलब्ध हो रही थी तो उनकी जो वैल्यू होती है वो उसके अंदर नहीं रही। साथ ही साथ संगति का असर हुआ। इसमें Mannu Bhandari समाज में विद्यमान जो बुराई है उसे उकेरती है। वो कौन सी बुराई थी? संगति का असर। जैसे कि एक जो मछली है वो पूरे तालाब को गंदा कर देती है, ठीक उसी प्रकार से Mannu Bhandari के भावी नेता के सभी गुण उसके रईस पने वह उसके मित्र समूह ने खत्म कर दिए। तो यहाँ पर बहुत ही अच्छे उदाहरण से स्पष्ट किया गया है कि जिस प्रकार से जो एक मछली होती है, एक खराब मछली तालाब को गंदा कर देती है, उसी प्रकार से जो उसका भावी नेता था वह अपने गलत मित्रों की संगति में आकर अपने अंदर के जो गुण हैं उन्हें खत्म करता जाता है और वह इस हद तक आ जाता है कि वह इतने ज़्यादा गलत कदम उठाने चलता है। आगे देखिए, नई पीढ़ी केवल अपने आदर्श पर चलती है, इस चीज़ को भी Mannu Bhandari ने मैं हार गई कहानी के अंतर्गत बताया है। वो कुछ इस प्रकार से बताती है, यहाँ पे पैराग्राफ देखिए। अपने स्वार्थ की पूर्ति के लिए, अपनी इच्छा पूरी करने के लिए तुमने मुझे बनाया है। ये जो वाक्य कहा गया है ये नेता के द्वारा कहा गया है, जो भावी नेता का निर्माण किया था Mannu Bhandari ने। वो कहता है कि तुमने केवल अपने स्वार्थ पूर्ति के लिए मेरा निर्माण किया है, पर यह जरूरी नहीं कि मैं तुम्हारी इच्छा अनुसार ही चलूं। मेरा अपना अस्तित्व भी है, मेरे अपने विचार भी है। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर यह दिखाया गया है कि आज का जो भावी, आज का जो समाज है, उसमें आज की जो नई पीढ़ी है उसके अंदर अपने खुद के आदर्श मूल्य हैं, अपने खुद के विचार है, वह अपने ऊपर किसी बाहर के विचारों को थोपना पसंद नहीं करते हैं। तो इस तरीके के वाक्य जब Mannu Bhandari उसे रोकती है, टोकती है बात बात पर, जब वह गलत कदम उठाने जाता है तब, तो उस समय वो इस तरीके के वाक्य इस्तेमाल करता है, पर वह उसकी एक भी नहीं सुनता है और वह गलत कदम उठाने के लिए चल पड़ता है। तो इस चीज़ से स्पष्ट होता है कि जो नई पीढ़ी है वो केवल अपने विचारों का ही पालन करती है, वो किसी और के बाहर के जो विचार हैं उनको अपने ऊपर थोपना पसंद बिल्कुल भी नहीं करती। अब Mannu Bhandari द्वारा जो ये निर्मित अमीर वर्ग में जो नेता का निर्माण किया गया था वह क्या है, वह अब गलत पथ पर चल पड़ता है, यानी गलत रास्ते पर चल पड़ता है। तो वह उसे रोकते हुए वह आवेग में कहती है, दुराचारी, अशिष्ट, नारकीय कीड़े, इस प्रकार के कुछ शब्द, तो उसका इस प्रकार के जो शब्द है वो Mannu Bhandari कहते हैं, दुराचारी, अशिष्ट, नारकीय कीड़े। तो इस तरीके के जो शब्दों का इस्तेमाल करती है। जब उसका जो नेता था वह क्या करता है, वह खराब स्थान पर जाने की बात करता है, तो वह क्या कर, और इस तरीके की बात करता है कि तुमसे अच्छा तो जो छमिया का नाच है उसे देख लूं। तो उस समय उसे बहुत गुस्सा आ जाता है और क्रोध में भरकर, आवेग में आकर इस तरीके के शब्दों का इस्तेमाल करती है। तो उस समय जो उसके मित्र हैं वो Mannu Bhandari के ऊपर व्यंग्य करते हुए और एक तरीके से पूरे हिंदी समाज के ऊपर व्यंग्य करते हुए कहते हैं, उसकी बेइज्जती करते हुए कहते हैं कि अरे ऐसी घोर हिंदी में फटकारोगी तो वह समझेगा भी नहीं, जरा सरल भाषा में बोलो। तो यहाँ पर जो हिंदी है, यानी कि जो हिंदी अब प्रचलन में नहीं है, हिंदी को अशिष्ट लोगों की भाषा माना जाता है, माना जाता है और मानने लगे हैं। तो इस चीज़ को जो Mannu Bhandari है उसने अपनी मैं_हार_गई कहानी के अंतर्गत बड़े ही अच्छे ढंग से प्रस्तुत किया है। तो मैं आपको एक यहाँ पर टिप यही देना चाहती हूँ, यही आपको बताना चाहती हूँ कि आप जब भी आंसर लिखें, उत्तर लिखें, तो उस समय आपको इस तरीके की जो लाइनें होती हैं, कोटेशन होती है, इस तरीके की इस्तेमाल करनी चाहिए अपनी बात को प्रूफ करने के लिए। तो इससे क्या है, जो आंसर है वो अच्छा लगता है और हाईलाइट करना चाहिए, जैसे कि यहाँ पर किया गया है इन्वर्टेड कॉमाज में, अगर ब्लैक पेन यूज़ ना करो तो। तो इससे क्या है, जो हिंदी अशिक्षितों की भाषा रह गई है, इस चीज़ को यहाँ पर बताया गया है। तो अब क्या है, Mannu Bhandari थक जाती है और अपने इस नेता का भी क्या है, इस नेता को भी नष्ट कर देती है, यानी कि अब उसे कागज को फाड़ देती है। और अब जो है उसका, अब जो है Mannu Bhandari हार गई है, क्योंकि वह जिस तलाश में थी कि वह अपने एक आदर्श नेता का निर्माण करेगी, तो उसमें क्या है, वह अब हार चुकी है। उसे पता चल गया है कि जो कविता कवि सम्मेलन में बताई गई थी, सुनाई गई थी, वो बिल्कुल सही है। आज का नेता स्वतंत्रता से पहले वाला नेता नहीं रहा है, अब नेता क्या बनावटी हो गया है। इस तरीके से यहाँ पर क्या है, निष्कर्ष में भी यही बात बताई गई है। तो देखिए निष्कर्ष में क्या बताया गया, मैं_हार_गई आदर्शवाद के अंत की कहानी के रूप में उजागर होती है। जो एक कहानी है मैं_हार_गई, इसमें क्या है, आदर्शवाद का जो अंत है वो दिखाई गया, दिखाया गया है कि किस प्रकार से जो आदर्शवाद है, जो नैतिक मूल्य है, उनका ह्रास हो रहा है, वो दिखाया गया है। इसके साथ साथ जो राजनीति में अवसरवादिता का इस्तेमाल किया जा रहा है, इसको भी दिखाया गया है। इस कहानी के द्वारा Mannu Bhandari स्वतंत्रता से पूर्व के राजनीतिक चेहरे किस प्रकार स्वतंत्रता के बाद बदले हैं, इसका यथार्थ चित्रण है। तो किस प्रकार से जो राजनीतिक चेहरे, जैसे राजनीतिक चेहरे का मतलब है कि स्वतंत्रता से पहले जो राजनीति में जितने नेता थे उनके अंदर उनका जो चरित्र था वो किस प्रकार से अब बदला हुआ दिखाई दे रहा है, उनके जो नैतिक मूल्य थे वो किस प्रकार से ख़त्म होते दिखाई दे रहे हैं। इसके साथ ही साथ अनेक सामाजिक बुराइयों को प्रकट करती है, जैसे हिंदी को अशिक्षित भाषा के रूप में देखना, भाई भतीजावाद, गरीबी में आदर्श मूल्यों का ह्रास, नई पीढ़ी केवल अपने आदर्शों पर चलती है। अतः Mannu Bhandari गरीब व अमीर वर्ग में नेता के निर्माण को देखकर अब उसकी हिम्मत न हुई न हुई कि वह मध्य वर्ग में नेता का निर्माण करे। तो जो निष्कर्ष क्या होता है, कंक्लूजन, आपको क्या निचोड़ लिखना होता है। जो भी आपने आंसर में लिखा है उसका निचोड़ आपको निष्कर्ष में लिखना होगा। तो आपको क्या करना है, जो भी आपने पॉइंट, क्योंकि अब जो पॉइंट्स हैं उन्हें क्या है आप एक्सप्लेन, जैसे कि आपने देखा पॉइंट्स आपको हाईलाइट कर देने हैं। जैसे कि अब देखिए यहाँ पर पॉइंट आपको इस तरीके से हाईलाइट कर देने हैं, पर आपको यहाँ पर पॉइंट लिखकर फिर डॉट डाल के आंसर नहीं लिखना है। वो आपका आंसर सही अच्छे ना मार्क्स मिलने में आपको रोकता है। इसके साथ साथ जो निष्कर्ष है, जितने भी आपने पॉइंट लिखे हैं उन सबको एक एक लाइन में लिख दीजिए और आपका छोटा सा निष्कर्ष तैयार हो जाएगा। बस आपको कुछ बातें जो इम्पोर्टेंट आपने आंसर में बताई है उनको ही निष्कर्ष में लिखना होगा। तो इससे आपका आंसर बेस्ट होगा और आपको मार्क्स मिलेंगे। अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो आप वीडियो को लाइक करिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कैसे लगी। चैनल पर नए हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और साइड में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन में आ सके। Thank you.